हेलो स्टूडेंट्स, सो आज मैं जिस इंस्टीट्यूट के बारे में बात करने वाला हूँ, हमारे देश के अंदर कुछ ही यूनिक इंस्टीट्यूट है। यूनिक इंस्टीट्यूट का मतलब ये होता है कि वो जस्ट लाइक तो ये पागल इंजीनियरिंग कॉलेजों की तरह नहीं है, उसके अंदर जो एजुकेशन मिलता है वो यूनिक है। और ऑल ओवर इंडिया में टोटली अगर मैं बात करूँ तो ऐसे इंस्टीट्यूट आपको मैक्सिमम जो बात करूँ छः से सात इंस्टीट्यूट है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ IACS Kolkata, okay, Indian Institute of Cultivation, ऐसे कुछ जो कॉलेज है उसके बारे में आज अपन कंप्लीट के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, ये जो कॉलेज है बहुत ही पुराना कॉलेज है, ओके, और ये जो है ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, यानी कि अपने अंडर में ही चलता है ये सारा सब कुछ। और यूजीसी एक्ट 1956 के अंडर ये ओपन किया गया था। और अभी जो एक ऑटोनॉमस बॉडी है जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट हैंडल करती है, यानी कि जैसे हमारा iiser हो गया, niser हो गया, आईआईटीज हो गई, वैसे ही ये इंस्टीट्यूट है। सो इसके अंदर क्या है, क्या सिस्टम है, क्या प्लेसमेंट है, कौन कौन सी आप स्टडीज कर सकते हैं। ओके, सो इसके अंदर जो प्रोग्राम है वो आप कर सकते हैं integrated MSc PhD in biological science, PhD कर सकते हो आप इसे, और integrated bachelors, masters and master integrated PhD programme, और यहाँ पे ये ये कोर्सेज अवेलेबल है। ओके, अब इसके अंदर एडमिशन का क्या प्रोसेस है और आप कब एडमिशन ले सकते हो, कौन सा आपको इसको टैक्स देना पड़ेगा, कंप्लीट के अंदर चर्चा करेंगे। आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। ओके स्टूडेंट्स, अब अपन बात करते हैं कि इसका क्या फ्यूचर के अंदर ज़्यादा स्कोप है और आपको क्या सैलरी मिल सकती है। ओके, और आपको अदर कोर्सेज चूज करने चाहिए या फिर ये कोर्सेज चूज करना चाहिए। सो स्टूडेंट, जिन बच्चों का जो है इंटरेस्ट होता है रिसर्च के अंदर, जस्ट लाइक मैथमेटिक्स है, साइंस है, बायोलॉजी है, जिनको कुछ रिसर्च करना है, देश को कुछ करना है, देश को कुछ डोनेट करना है या फिर अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना है, साइंटिस्ट बनना है, तो यार वैसे जो बच्चे हैं वो इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, और इसकी कोई ज़्यादा फीस नहीं है और एडमिशन लेना भी उतना ज़्यादा टफ नहीं है। Okay, so first of all अपन बात करते हैं कि इसके अंदर एडमिशन लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पहले जो छोटे बच्चे होते हैं ट्वेल्थ वाले, उनकी बात कर रहा हूँ। जैसे कि आपने ट्वेल्थ पास कर लिया, ओके, देन आपको क्या करना है, देन उसका इसका एक एप्लीकेशन फॉर्म आएगा जो कि आपको लास्ट वीक ऑफ मार्च के अंदर मिलेगा। ओके, तो आपको जो है इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है लास्ट वीक ऑफ मार्च के अंदर। अब उसके अंदर जो है आपको कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे, तो आपको जो आएगा PCM, okay, physics, chemistry, mathematics, okay, then आपको एक और ऑप्शन आएगा जो आपका ऑप्शन है वो है एक तो आप बायोलॉजी ले सकते हो और एक आप सीएस ले सकते हो। ओके, यानी कि आपको जो है चार सब्जेक्ट का टेस्ट देना पड़ेगा इसके लिए, पीसीएम, बायोलॉजी और सीएस। ओके, और इससे पहले एक इसका जो है इंटरव्यू होता है यूपीसीटी, ऐसे कुछ होता है। आई थिंक मैं आपको कंफर्म करके बताता हूँ, यूपीसीटी होना चाहिए। ओके, सॉरी स्टूडेंट्स, UPST होता है वो। ओके, UPST. तो आपको पहले UPST का इंटरव्यू देना पड़ता है। इंटरव्यू देने के बाद में आपका एक ऑब्जेक्टिव और भी क्वेश्चन होता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट। ओके, तो इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है, ऑनलाइन होता है पूरा पूरा टेस्ट। ओके, और अगर आप इसके अंदर सेलेक्ट हो जाते हो तो फिर आपका एडमिशन पक्का हो जाता है। अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करूँ तो बीस से पच्चीस हज़ार रुपये पर सेमेस्टर लगते हैं, कोई ज़्यादा फीस नहीं है। और आई थिंक आपको जो रिसर्च डिपार्टमेंट है आईआईटी से अच्छा मिलेगा यहाँ पे। ओके, सो अगर आपका इंटरेस्ट है तो ऐसे इंस्टीट्यूट हमारे देश के लिए जन्नत है। ओके, और ऐसे और भी इंस्टीट्यूट है यहाँ पे जो है आप जो रिसर्च करोगे या फिर स्टडी करोगे, physics, chemical science, biological science, material science, applied science, mathematical science. Okay, so आप इतनी जो है इसके अंदर आप रिसर्च कर सकते हो। अब इसके अंदर जो है आपको एटलीस्ट जो है चार सेमेस्टर तक तो आपको जो है नॉर्मली पढ़ाया जाता है, जो भी आपका बेसिक होता है दो तीन सेमेस्टर यानी कि पिछले डेढ़ साल तक तो जो भी आपका बेसिक है जैसे बायोलॉजी है, फिजिक्स है, मैथमेटिक्स है, वो पढ़ाया जाएगा, बेसिक पढ़ाया जाएगा आपको। देन उसके बाद में जो है आपको जो आपकी जो फील्ड स्टडी है, रिसर्च का जो भी आपके टॉपिक्स है उसके बारे में रिसर्च कराया जाएगा। देन आप जो है सातवें सेमेस्टर से जो है आप अपनी स्टडी जो है आपका रिसर्च प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स इसके अंदर अच्छी बात यह है कि आपको जो है आप जो भी रिसर्च करते हैं तो आपको जो है उसके ऊपर स्टाइफंड भी देती है गवर्नमेंट। ओके, तो आपको जो है जब तक आप रिसर्च करोगे आपको जो है गवर्नमेंट पैसा भी देती रहेगी, ठीक है। और स्टूडेंट्स यहाँ पे जो है आपके लिए मॉड्यूल टेस्ट भी दिया गया, आप यहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हैं, इसके कैसे क्वेश्चन आते हैं कैसे नहीं आते हैं। और just score sheet all candidate in screening test. Okay, so यहाँ पे मॉड्यूल टेस्ट दिए गए हैं, आप इनको जो ट्राई कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को बेटर कर सकते हैं। ओके, और इसके एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप मेरे WhatsApp Number दिया गया उस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप हमारी टीम से हमारा काउंसलिंग प्लान ले सकते हैं जिसके अंदर आपका सारा का सारा जो भी एडमिशन प्रोसेस है वो हमारी टीम हैंडल करती है। आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, कहीं भी वीडियो नहीं देखने, कहीं भी वेबसाइट पे विजिट नहीं करना, ठीक है। तो उसके लिए भी आप मेरे को व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो या फिर Google Form फिल कर सकते हो। अब अपन बात करते हैं इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो एडमिशन कैसे होगा, क्या सीन है, सारा सब कुछ देख लेते हैं। ओके, सो चलते हैं एडमिशन पे अभी अपन।
सो, यहाँ पे जो एडमिशन की गाइडलाइन दी गई है, एटलीस्ट आपका जो प्रोसेस है वो मार्च तक कंप्लीट होता है। पहले जो है आपको एक यूजी स्क्रीनिंग टेस्ट के थ्रू गुजरना पड़ता है, देन उसके बाद में एक आपका फिर से ऑब्जेक्टिव टाइप कंप्यूटर पे टेस्ट होता है। ओके, और जो है इसके बाद जो है अधिकतम साठ सीटें इनके पास अवेलेबल है और उसे IACS की वेबसाइट पर घोषित किया जाएगा। जिन Kvpy विद्यार्थियों या फिर जेईई मेन 2020 में शीर्ष 8000 तक रैंक हासिल की है वे साक्षात्कार के लिए योग्य हो सकते हैं, जो कि उनके रैंक एवं अन्य स्क्रीनिंग मानदंडों पर निर्भर करेगा। और ये जो है इनकी संख्या सिर्फ टेन हो सकती है। ठीक है स्टूडेंट्स, सो ये तो थी वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन। अब हमारी क्या इन्फॉर्मेशन है, एडमिशन लेना है कि लेना है ना, फ्यूचर में क्या स्कोप है, में सैलरी वगैरह मिलेगी कि नहीं मिलेगी, अनएम्प्लॉयमेंट तो रही रहेगा, रिसर्च का क्या स्कोप है इंडिया में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो यही कहूँगा कि अगर तुम्हें मौका मिल रहा है, ठीक है, उड़ाने का, तो सीधा छक्का लगाओ, ओके, एडमिशन ले लो, कोई इश्यू नहीं है। फ्यूचर में स्कोप ही स्कोप है। यूनिक इंस्टीट्यूट है ये इंडिया में और इंडिया के लिए इस इंस्टीट्यूट जन्नत है वैसे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो I fully recommended for you कि आपको एडमिशन लेना चाहिए अगर आपको होता है तो। आईआईटी से बेटर क्वालिटी है इनकी, वैसे फीस बहुत कम है। अगर आप रिसर्च करोगे स्टाइपेंड भी मिलेगा। बड़ी बड़ी हिंदुस्तान यूनिलीवर, नेस्ले, नाइका एंड या फिर फॉरेन की बड़ी बड़ी कंपनीज उठा लेगी, डायरेक्टली उठा लेगी। आप डायरेक्टली एक्सचेंज प्रोग्राम भी शायद इनके पास अवेलेबल होता है, जिससे आप दो साल फॉरेन की यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं, फॉरेन वाले यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं। ओके, ये भी बहुत एक अच्छा प्रोग्राम होता है। सो आपको इसके रिगार्डिंग अगर आपको इसके लफड़े में नहीं पढ़ना, आप अगर ट्वेल्थ वगैरह पढ़ रहे हो तो आप हमें जो है काउंसलिंग प्लान भी ले सकते हैं, जिसके अंदर हम जो है आपका सारा एडमिशन प्रोसेस हैंडल करते हैं। ठीक है students, okay, thank you, thank you so much, bye bye, take care. और छोटों को प्यार दीजिए, बड़ों का सम्मान कीजिए। Thank you.